Magadh University के सभी छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी, Result को लेकर अभी अभी न्यू सूचना, न्यू नोटिस जारी हो चुका है सभी स्टूडेंट्स के लिए, BA, BSc, BCom part 1 और पार्ट 2। दोस्तों पहले पार्ट 1 का Result जारी होगा या पार्ट 2 का होगा, पहले बीए का Result जारी होगा या बीएससी का होगा या बीकॉम का होगा, आज की इस वीडियो में सभी जानकारी एक साथ आपको मिलेगा और Result चेक करके भी दिखाएंगे लाइव प्रूफ। जी हाँ, वीडियो के साथ बने रहें लास्ट तक, यानी अंत तक। वीडियो को थोड़ा सा भी आगे पीछे स्किप करके मत देखिएगा क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों मगध विश्वविद्यालय की तरफ से यह सूचना जारी किया गया है। पहले Result बीए का जारी होगा या बीएससी का होगा या बीकॉम का होगा, पहले पार्ट 1 का होगा या पार्ट 2 का होगा, सभी जानकारी इस वीडियो में बताई गई है। दोनों सेशन के छात्रों को, पार्ट 1 का हो स्टूडेंट्स हो या पार्ट 2 के स्टूडेंट्स हो, वीडियो को पूरा अंत तक देखें। सबसे पहले आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन का गूगल ओपन कर लें, जितने भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हो। यदि अगर आप इस वीडियो को मोबाइल फ़ोन से देख रहे हो या लैपटॉप से देख रहे हो या कंप्यूटर से देख रहे हो तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखो। दोस्तों सबसे पहले आप लोग गूगल ओपन करें और सर्च बॉक्स में टाइप करें Magadh University dot A C dot in, लिखकर आपको सर्च कर देना है। जैसे ही लिखकर सर्च करोगे दोस्तों आपके सामने एक नया विंडो यानी नया वेबसाइट ओपन हो जाएगा। हमारे सामने जैसे नया वेबसाइट ओपन होगा दोस्तों, मगध विश्वविद्यालय से जुड़ी जो भी इंफॉर्मेशन जारी होता है सबसे पहले हमारे चैनल Maurya Guru Academy पर डाल दिया जाता है। तो चैनल पर न्यू यूजर हो तो जरूर Subscribe करो, नीचे लाल कलर का Subscribe का ऑप्शन दिख रहा होगा, क्लिक कर दो कि आने वाली सभी जुड़ी जानकारी अपडेट भी अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं देर ना करते हुए, let's me again. अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं सभी स्टूडेंट्स को, सबसे पहले तो मैं यह जानकारी दे दूं, आप जो स्टूडेंट्स देखिए पार्ट 2 में और पार्ट 3 में एडमिशन चल रहा था आप लोगों को, कुछ मैं उदाहरण दूंगा आपको, उसके बाद Result की बात करेंगे, ठीक है। पहले बात मैं यह बता दूं कि पार्ट 2 और पार्ट 3 में एडमिशन चल रहा था, लेकिन दोस्तों आज से यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय पूरी तरह से सभी कॉलेज क्लोज कर दिया गया है। एक तारीख तक पूरी तरह से स्टूडेंट्स के लिए आप लोगों का जो है यूनिवर्सिटी और कॉलेज जो है क्लोज रहेगा, बंद रहेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अब यूनिवर्सिटी द्वारा आधिकारिक काम नहीं करेंगे, काम करेंगे, ध्यान से सुने, आधिकारिक जो है यूनिवर्सिटी के जो आधिकारिक हैं वो अपना काम करते रहेंगे, लेकिन जो कॉलेज है पूरी तरह से बंद रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता, जो हेड हेड जो हेड आधिकारिक है, मेन आधिकारिक है, वो यूनिवर्सिटी में आएंगे, लेकिन कॉलेज जो बात करें, कॉलेज में अगर किसी भी प्रकार की आप डॉक्यूमेंट जमा कर रहे हैं या एडमिशन के लिए, अगर एडमिशन एडमिशन के लिए आप कॉलेज में जाएंगे तो ये चीज़ें नहीं हो पाएगा। एक तारीख तक पूरी तरह से एडमिशन डॉक्यूमेंट किसी भी तरह का कोई भी मान्यता आपके कॉलेज में नहीं लिया जाएगा, तो इस बात को ध्यान रखें। पूरी तरह से एक तारीख तक आप लोगों का जो है कॉलेज और यूनिवर्सिटी बंद है और तीन तारीख को आप लोगों का यूनिवर्सिटी कॉलेज ओपन होगा, ठीक है। तीन तारीख को ओपन होगा, उसके बाद ही आप जाकर कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं या किसी भी तरह की आइडेंटिटी प्रूफ निकलवा सकते हैं या जमा कर सकते हैं। यह जानकारी आपको देना बहुत ज़रूरी था। अब बात करेंगे Result को लेकर। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं, Result चेक करने के लिए आपको मेनू वाले ऑप्शन पर आना है और यहाँ पर आपको मेनू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करोगे आपके सामने एक नया विंडो ओपन हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर Result का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने एक नया विंडो और ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूँ सभी स्टूडेंट्स को कि जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने एक नया विंडो और ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ओपन हो रहा है दोस्तों, थोड़ा सा वेट कर लें। उसके बाद जैसे यहाँ पर ओपन होगा, यहाँ पर देख सकते हैं ओपन हो रहा है। उसके बाद आगे की प्रक्रिया पूरी हम आपको बताएंगे। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने मगध विश्वविद्यालय की तरफ से यह ओपन हो रहा है और यहाँ पर क्या बोल रहा है, you are you are not logged. जी हाँ दोस्तों, you are not logged in login. दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप लोग यार देखो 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 देखो, बहुत ही अच्छा अपडेट आ रहा है सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि यार हमारे चैनल पर ना सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो भी इन्फॉर्मेशन आता है ना सबसे पहले हमारे चैनल पर ही डाला जाता है, क्योंकि इन्फॉर्मेशन अपडेट भी अपडेट पूरी इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पर प्रूफ के साथ दिया जाता है। इसके बाद दोस्तों इस तरह का कुछ ऑप्शन ओपन हो जाएगा आपके पास, ठीक है। यहाँ पर क्या बोल रहा है, प्लीज सेलेक्ट कोर्स। यहाँ पर जैसे कोर्स सेलेक्ट करोगे यहाँ पर कई सारे देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दूँ कि एमए का थर्ड सेमेस्टर का यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर Result जारी हुआ है, फर्स्ट सेमेस्टर का Result जारी हुआ है, फोर्थ सेमेस्टर का Result जारी हुआ है, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर का भी Result जारी हुआ है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे पार्ट वन और पार्ट टू की। जो स्टूडेंट्स बीए, जैसे कि बीए के स्टूडेंट्स हैं या बीकॉम के हैं या बीएससी के हैं, पार्ट वन और पार्ट टू के, मैं आपको बता दूं सबसे पहले कि Result आप लोगों का जो है आज शाम तक जारी होने की पूरी पूरी संभावना है। दोस्तों बीएससी का Result पूरी तरह से तैयार कर लिया गया है, ठीक है, ध्यान से नोट करें मैं आपको क्या कह रहा हूँ। बीएससी का Result पूरी तरह से तैयार कर लिया गया है दोस्तों। बीएससी वालों का, साइंस वालों का Result पूरी तरह से तैयार हो गया है पार्ट टू का, ठीक है। अभी आप लोग सोच रहे होंगे 2019-22 पार्ट वन के स्टूडेंट्स, तो उसको भी इस वीडियो में जानकारी दूंगा। पहले 18-21 के स्टूडेंट्स सुन लीजिए। बीएससी साइंस वालों का Result पूरी तरह से कंप्लीट जारी हो चुका है। आज बीएससी का Result जारी होने की पूरी पूरी संभावना बताई जा रही है। दोस्तों आज कभी भी आप लोगों का बीएससी का Result जारी हो सकता है, ठीक है। अब पार्ट टू का Result जारी होगा बीएससी का, तो सभी स्टूडेंट साइंस वाले अपना रोल नंबर तैयार रखें चेक करने के लिए, ठीक है। रोल नंबर के बाद आप लोग आसानी से चेक कर सकते हो। दोस्तों एक बात और ध्यान रखें, जिन छात्रों का अगर Result पेंडिंग में चला जाएगा तो उसको चिंता करने की कोई बात नहीं, क्योंकि देखिए बहुत सारे स्टूडेंट सोच आपका Result जो है पेंडिंग में जा सकता है, ठीक है ना, क्योंकि देखिए कई सारे स्टूडेंट्स का Result जो है पिछली बार पेंडिंग में गया था, तो इस बार भी पेंडिंग में जा सकता है। पर दोस्तों जिन छात्रों का अगर Result पेंडिंग में जाएगा तो तुरंत कॉलेज से संपर्क करें, ध्यान रखें इस बात को, ठीक है, तुरंत कॉलेज से संपर्क करें। और दोस्तों बीएससी का Result आज जारी होने की पूरी पूरी संभावना है। बीए और बीकॉम का Result जो है एक दिन छोड़कर जारी होगा, एक दिन छोड़कर आप लोगों का Result जारी होगा, ठीक ना। काम चल रहा है बीए और बीए बीकॉम वालों का, लेकिन बीएससी का पूरी तरह से फाइनली तैयार कंप्लीट हो चुका है, Result का तैयारी पूरा हो चुका है, तो कभी भी आज जारी हो जाएगा। पार्ट वन की बात करें 2019-22 part one BA BSc BCom के छात्रों का, तो पार्ट वन के छात्रों का अभी एक दिन रुक कर जारी होगा। जी हाँ, एक दिन रुक कर बीएससी का जारी होगा। बी पार्ट वन के भी छात्रों का बीएससी का ही जारी होगा। बीएससी का पार्ट वन के छात्रों का भी लगभग कंप्लीट हो चुका है और कभी भी आप लोगों का जो है नोटिस आ सकता है। तो दोस्तों आप लोग वेट करें, इंतजार करें, जैसी अपडेट आएगा हम सबसे पहले वीडियो प्रोवाइड करा देंगे आपको और पूरी जानकारी पल पल अपडेट आपको हमारे चैनल Maurya Guru Academy पर मिलता रहेगा। तो चैनल पर न्यू यूजर हो तो जरूर Subscribe करो और वीडियो को शेयर करो। और ध्यान रखो दोस्तों, जो भी इन्फॉर्मेशन आएगा ना आपको सबसे पहले हमारे चैनल Maurya Guru Academy पर मिल जाएगा। तो वीडियो को यार शेयर कर दो सभी स्टूडेंट्स के साथ और लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दो, ठीक ना। और टेलीग्राम ग्रुप से जरूर ज्वाइन हो जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, क्लिक करो और ज्वाइन हो जाओ कि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको इसी तरह अपडेट भी अपडेट मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों next video next next video लेके आएंगे बहुत जल्द नेक्स्ट न्यू नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय वंदे मातरम।